सब्सक्राइब कर दो हमारे डिट्यूब चैनल जीप पी एडवाइस और दबा दो इस बैल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए अगर आपको वीडिו अँद्याइब करके साइट पे जा सकते होगे अगर हमस्कार दोस्तो आप सबीका हमारे आपके चैनल जीपी एडवाइस में बबभव स्वागत है दोस्तो आज हम लाश ट्राइट के physics के important question बताएगा और साथ में इस वीडियो में ये भी बताएगे कि कैसे आपको board exam की तैरी करना ही physics के लिए दोस्तो बिना time इसके वीडियो को start करते है तो दोस्तो अगर आपको physics के important question तो हमने description में उसकी link दे दी है आप वीडियो के end में इस वीडियो को देखने के बाब में वह link खोल के important question read कर सकते हो और अगर आपको description उपर करना नहीं है तो मैंने वीडियो की starting बताएगे कैसा आपक करते हैं तो दोस्तो maximum students को physics करने बहुत problem होती क्योंकि बहुत complicated subject है science का लगबग हर एक बच्चे को यह subject boring ही लगता है उसको समझ नहीं आता बट आपको इसको boring subject को भी study करना पड़ेगा class students को जैसे math पसंद नहीं वैसे class 12 वालों को physics पसंद नहीं है तो आपको physics को study करने का ए आपका exam होगा उसके लिए आपको त्यारी करनी है बट जो physics के बोर्ड के लिए अगर आपको त्यारी करने है तो आपको marking scheme के निसार ही study करना पड़ेगा जो marking scheme है उसके निसार पढ़ाई करनी पड़ेगी अगर आपको class 12 physics की marking scheme नहीं पता हमने वीडियो बना रखी है आप YouTube पे सर्च कर लो class 12 marking scheme by GP advice आप लिख दोगे तो आपको मिल जाएगा आप YouTube पे सर्च करोगी कि class 12 marking scheme by GP advice आपको इस पर वीडियो मिल जाएगी है जो भी आपने वीडियो अप्लोड कर रही है तो आप उसके अनुसार आप marking scheme check करना और marking scheme के अनुसार ही study करना इससे क्या होगा क कि आप पूरे time waste नहीं करोगे जैसे एक chapter है उसको आपको सिरफ चार नमर कोशन आने या फिर दो नमर कोशन आने तो उस chapter को आपको दो गंटे तीन गंटे लगाओगे तो आप नहीं कर पाओ क्योंकि आपको holidays भी बहुत कम मिले physics के अंदर और आपको फरवरी के last week से last two week सिर आप से hard लगता है या जो आपको बिल्कुल भी समझ लिया chapter उसको last में करो पहले जितने भी easy chapter है जो आपको समझा जिससे आपका mind बिल्कुल सार्प हो जाता है running सही से करने लग जाता है वह chapter करो अगर आपको सुरुआत्मी hard chapter करोगे या फिर जो आपको confused करते chapter वो करोगे तो आप बिल्कुल भी study नहीं कर पाऊगे तो सबसे जो आपको चैप्टर आपके फेवरेट चैप्टर है फिजिक्स के वह study करो मैं ऐसे नहीं कहूंगा कि आपको की आपको बिल्कुल study नहीं कर नहीं बट आपको study minimum 2-3 गंटे दिन में करो राम से आप अच्छे मांग स्को लोड कर ही नहीं सकता तो बिल्कुल दिमाग के अंदर इतना लोड मत दो कि आप डंग से कोई chapter नहीं कर पाऊ तो अगर आपको important question देखने तो हम description लिंक दिए उसको आप आराम से study करो उन में से chances है कि question आ सकते बोड exam के अंदर तो आप important question study करो और आपको जो भी question हो जो भी आपको help चाहिए तो मेरे से contact करो में contact number screen पर दे दिये मेरे से contact करो जो भी help चाहिए हम आपको properly जितनी मेरे से help हो सकती हम आपको help करूँगा बस अगर आपको ये video अच्छी लगे और आप बिचात हो कि आपके friends भी एक अच्छे तरीके से study कर सकते physics की तो please अपने friends वीडियो सब्सक्राइब करो जिससे हम अपने time पर आपको provide करेंगे तो वह भी आप देख सको तो आप सभी को best vlog आपके board exam के लिए और study करो hardly और smartly